Hello students, welcome back. Vector भी एक ऐसा चैप्टर है जिसको अगर आप अच्छे से करके जाओगे तो 99% चांस है कि आपका इस चैप्टर से जो भी क्वेश्चन आएगा वो आप सॉल्व कर लोगे। तो देखिए वेक्टर का ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है जेई एडवांस 2012 का क्वेश्चन है, ठीक है। जेई मेंस में आपको आ सकता है क्योंकि जेई एडवांस का पीवाईक्यू जेई मेंस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो देखिए क्वेश्चन को केयरफुली रीड कीजिए। ए बी सी आपके पास थ्री यूनिट वेक्टर्स हैं, तो यूनिट वेक्टर्स का मतलब क्या है, जिसका मैग्नीट्यूड वन होना चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास गिवन है magnitude of this equal to one, magnitude of this equal to one and magnitude of this also equal to one, right. और मेरे पास सेटिस्फाइंग कुछ कंडीशन दे रखा है, ओके, और हमें ये निकालना है, ठीक है। अब आपको निकालना है, उस पर ध्यान दीजिए, two A vector and then plus, देखिए यहाँ पे five B plus five C है, तो पहले तो ये कर सकते हैं कि फाइव अगर कॉमन ले लूँ तो यहाँ पे आ जाएगा बी प्लस सी, ठीक है ना, कुछ ऐसा भी मैं इसको लिख सकता हूँ। और यह हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है, राइट। ये मेरे पास गिवन था और गिवन मेरे पास एक और है, वो क्या गिवन है, A minus B vector this, uh, square and then plus B minus C this और square and then plus, uh, C minus A और इसका square which is equal to nine, right. तो यहाँ पे फार्मूला अप्लाई कर लीजिए, A minus B whole square है, मैग्नीट्यूड का स्क्वायर है, तो इसका फार्मूला हो जाएगा magnitude of A square plus magnitude of कितना हो जाएगा B square minus two A dot B, ठीक है, प्लस इसका हो जाएगा magnitude of this square plus magnitude of this square minus two B dot C, right, plus यहाँ पे हो जाएगा magnitude of C square magnitude of A square, ठीक है, वेक्टर दिस, और minus two C dot A which is equal to कितना है, नाइन है, राइट। अब देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर, ए स्क्वायर है और ए का वैल्यू कितना है, वन है, तो जहाँ ए स्क्वायर है प्लस बी स्क्वायर है, जहाँ पे सी स्क्वायर है वहाँ पे वन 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 डाल देते हैं क्योंकि वन का स्क्वायर वन नहीं होता है। तो ये हो जाएगा one and then plus A भी हो जाएगा वन माइनस ए हो जाएगा two A dot B and then plus A भी हो जाएगा one plus one minus two B dot C plus one plus one and then minus two C dot A which is equal to कितना है, नाइन है। तो one plus one two times यानी कि सिक्स, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं minus two A dot B, ठीक है, minus two B dot C minus two C dot A, ठीक है, which is equal to A, ठीक है। तो इधर नाइन है और इधर हो गया two plus two plus two यानी कि कितना सिक्स, तो इसको मैं nine minus six which is equal to क्या कर दूं, थ्री। अब यहाँ से माइनस टू अगर मैं कॉमन ले लूँ तो A dot B and then plus कितना हो जाएगा B dot C and then plus C dot A which is equal to कितना आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। तो हम यहाँ से A dot B and then plus B dot C and then plus C dot A which is equal to कितना आ गया, माइनस थ्री बाई टू, मतलब ये निकाल लिया हमने।
अच्छा, ये तो निकाला इसको सिंप्लीफाई करते करते जो गिवन था, राइट, हमें निकालना क्या है, ए निकालना है, और मैंने कहीं पे यहाँ पे ए लिखा है कि उसको ऐसे निकालना है। तो अभी भी ए बी सी को हमें, और न्यूमेरिकल टाइप है, मतलब इसका आंसर तो कहीं ना कहीं परफेक्ट वैल्यू ही आएगा, two three four five six जो भी होगा, ठीक है। तो अब बी प्लस ए है और यहाँ पे ए है, और आपके पास कहीं ना कहीं रिजल्ट ए आ गया है, तो यहाँ पे एक आइडेंटिटी तो यूज करना बनता है। वो कौन सा आइडेंटिटी है, तो A plus B plus C, ठीक है, सी और यहाँ पे होल स्क्वायर, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, इसको देखो ए प्लस, सॉरी प्लस आएगा बीच में, एंड then plus सी, ठीक है, this dot यहाँ पे लिखेंगे ए, अभी plus plus C this, right, this, this equal to this, और इसका फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। अब क्यों कर रहा हूँ देखना ध्यान से, और ये इंपॉर्टेंट क्यों था, this plus this square plus this plus two times A dot B plus two times, चलो सी डॉट ए पहले लिख देता हूँ, और यहाँ पे हो जाएगा बी डॉट सी, राइट, ठीक है। अब ये, ये गिवन है मेरे पास, मैग्नीट्यूड ऑफ ए वन था, तो यहाँ पे one plus one plus one plus, यहाँ से अगर टू कॉमन लूँगा तो यहाँ बच जाएगा A dot B plus B dot C plus C dot A, ठीक है, ये हो जाएगा three and then plus two times. अब इतना वैल्यू मेरे पास आया हुआ है, देखो ये वाला कितना है, माइनस थ्री बाई टू, यानी कि माइनस थ्री बाई टू, तो टू शुरू हुआ, मतलब ये क्या आ गया, जीरो आ गया। तो कहने का मतलब है, देखिए A plus B plus C whole square equal to zero, यानी कि मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे ये जो गिवन था ना A plus B plus C, ठीक है, this dot A plus B plus C this equal to क्या था, जीरो। यानी कहने का मतलब है कि A vector A plus vector B plus vector C equal to कितना आ गया, जीरो हो गया, ठीक है। तो इजीली यहाँ से हम बी प्लस सी का वैल्यू निकाल सकते हैं, तो B plus C equal to कितना हो जाएगा, माइनस ए निकल गया, ठीक है, यानी कि बी प्लस सी का value in terms of A निकल गया, ठीक है। टू फाइंड जो हमें निकालना था, अब उस पर देखिए, ठीक है, निकालना था, देखिए यहाँ ये वाला टू ए प्लस दिस, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं टू ए दिस, ठीक है, and then plus five times यहाँ पे लिखेंगे B vector plus C vector, ठीक है, और यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है, यानी कि टू दिस प्लस, अब देखो बी प्लस इक्वल टू कितना है, माइनस ए ना, तो फाइव और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं माइनस ए दिस, ठीक है, which is equal to two A minus five A, which is equal to कितना आ गया, माइनस थ्री ए दिस. और चूंकि मैग्नीट्यूड है तो इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि ये क्या है, यूनिट वेक्टर है, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, थ्री ए, तो बहुत बेसिक सा है ना, तो न्यूमेरिकल टाइप था तो आंसर कितना आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। तो बस ये चीज़ थोड़ा सा आपको सोचना था, ये तो गिवन था, इसको मैंने सिंप्लीफाई करते करते यहाँ तक ले आया, ठीक है। इसके बाद सिर्फ ये सोचना था और आपको, अ, इसको बस ये लिखना था, ठीक है। तो इतना तो आइडिया एकदम श्योर है कि आपको आ ही जाएगा अपने वेक्टर का, अगर थोड़ा सा भी क्वेश्चन पे प्रैक्टिस किया होगा तो। वेक्टर भी एक Scoring Chapter है जिसका क्वेश्चन चांस रहता है कि jee mains हो या फिर जेई एडवांस में उसके क्वेश्चन सॉल्व आपसे हो जाएगा। Thank you.